हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पे Plinth beam के बारे में बताऊंगा कि आप दो मंजिल का मकान बनाते हैं, दो से तीन मंजिल का, तो उसमें जो हम Plinth beam बनाते हैं उसमें sariya हमें कितना देना है, उसका साइज क्या रखना है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे जो ये यहाँ Plinth beam है ये नौ इंच यहाँ पे आपकी चौड़ाई दिख रही है और इसकी जो गहराई यहाँ पे है ये एक फीट का है। और इसमें दोस्तों जो ये sariya दिया गया है, आप चारों कोनों पे यहाँ पे देखेंगे, तीन यहाँ पे ऊपर sariya दिया गया है, तीन नीचे दिया गया है। जो टॉप का तीन sariya उसमें दो साइड का sariya जो है वो सोलह एम एम का है, बीच वाला sariya बारह एम एम का है। वहीं नीचे में जो दो sariya कोनों कोनों पे दिया गया है साइड में, वो सोलह एम एम का और नीचे बारह एम एम का sariya यहाँ पे यूज किया गया है। दोस्तों इसका जो चौड़ाई दी गई है वो नौ इंच की दी गई है और इसकी जो गहराई है यानी कि नौ इंच बाई बारह इंच का यहाँ पे Plinth beam यूज किया जा रहा है। आप देख सकते हैं ये पूरे मकान में जितना भी यहाँ पे Plinth beam यूज किया गया है ये नौ बाई बारह इंच का किया गया है। और दोस्तों यहाँ मैं बता दूँ कि Plinth beam के नीचे आपको सोलिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। अब सोलिंग का तरीका क्या है कि आप जानते हैं कि जब भी हम अपना फाउंडेशन बनाते हैं तो साइड साइड से हम अपने ज़मीन के चारों साइड से दीवार खड़ी कर लेते हैं नीचे से फुटिंग से, फिर उसी पे हमारा Plinth beam का बेस तैयार हो जाता है, फिर हम उसकी ढलाई करते हैं। और बीच का जो हमारा पोर्शन रहता है वहाँ पे आप जानते हैं कि वहाँ दीवार नहीं खड़ी की जाती है, तो वहाँ हम ईंट का लेयर बिछाते हैं। अब ईंट का लेयर अगर हम डायरेक्ट मिट्टी पे बिछा देंगे तो ऊपर नीचे हो जाता है, इसके लिए हम ईंट के लेयर के नीचे मिट्टी को बराबर करते हैं, फिर उसमें हम सैंड का यूज करते हैं। अगर मोरम या बालू अवेलेबल है तो आप ईंट के नीचे उसको आप एक बराबर उसका लेयर बना दें, फिर उस पर आप ईंट उस पर रख दें, फिर उसके ऊपर से आप sariya बांधना स्टार्ट करें। इससे करने से आपका जो Plinth beam है वो ऊपर नीचे नहीं होगा और एक बराबर, यानी कि उसको जब आप वाटर लेवल से चेक करेंगे तो एक बराबर आपका कास्टिंग होगा, beam का जो लेवल होगा एक बराबर आएगा। दोस्तों जब हम beam बनाते हैं तो जहाँ पे हमारा beam ख़त्म होता है, यानी कि आप यहाँ देख रहे हैं कि ये कोने पे जो पिलर है इसके बाद यहाँ पे हमारा beam ख़त्म होना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि लास्ट में जो टॉप का और बॉटम का sariya है इसमें एल मारा गया है। बहुत जगह आपने देखा होगा जैसे फ़ोटो में दिखाया जा रहा है कि डायरेक्ट sariya को काट के छोड़ देते हैं, उससे वहाँ बहुत बड़ी ये मिस्टेक होती है, क्योंकि कोई भी स्ट्रेस या लोड पड़ता है तो आपका beam वहाँ से हट सकता है, स्लिप हो जाता है, जिससे वहाँ पे जो दोनों पिलर और beam का कॉम्बिनेशन है वो ख़त्म हो जाता है और लोड ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है। इसलिए जैसे यहाँ पे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है कि आपको यहाँ पे डेवलपमेंट लेंथ यानी एल जो है वो ज़रूर प्रोवाइड करना है। अब बात कर लेते हैं कि ये जो डेवलपमेंट लेंथ यानी एल जो देना है वो कितना देना है। तो हमारा जो थंब रूल या I S code कहता है उस हिसाब से हमें फिफ्टी डी या फोर्टी डी ज़रूर देना चाहिए। यहाँ जैसे कि ये सोलह या बारह एम एम का जो स्टील यूज किया जा रहा है, आप देख रहे हैं जो टॉप का यहाँ पे sariya दिखाया जा रहा है सोलह एम एम का। अगर आप इसे फोर्टी डी से या फिफ्टी डी से इंटू करते हैं तो यहाँ पे 800 सौ mm ये एल नीचे मोड़ा गया है और नीचे वाला सरिया जो आप देख रहे हैं ये भी 800 सौ mm यानी कि दो से ढाई फीट ऊपर यहाँ पे मोड़ा गया है। तो आपको डेवलपमेंट लेंथ ज़रूर प्रोवाइड कर देनी चाहिए। beam बांधने में हमें एक चीज़ और ध्यान देना चाहिए कि जब भी हम beam बांधते हैं तो बहुत जगह हमारा ऐसा होता है कि वहाँ पे जो सरिये का डिस्टेंस है वो बढ़ जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि हमें पचास फीट की दूरी का beam बांधना है और आप जानते हैं कि हमारा जो टोटल सरिये का लेंथ होता है, लंबाई, वो उनतालीस या चालीस फीट यानी बारह मीटर का होता है। तो यहाँ होता क्या है कि हमें उसमें लैपिंग देना होता है, तो लैपिंग के लिए हम एक सरिया दूसरे के ऊपर प्रोवाइड करते हैं यानी आगे तक चढ़ाते हैं। तो उसका जो रूल होता है, रूल ये कहता है कि कम से कम आपको फिफ्टी डी के हिसाब से लैपिंग देना है। फिफ्टी डी का मतलब दोस्तों कि अगर सोलह एम एम का सरिया है तो आप आठ सौ एम एम वहाँ यानी कि ढाई फीट के करीब आपको वहाँ पे लैपिंग ज़रूर देना चाहिए, तीस इंच के करीब, या आप तीन फीट तक का यानी छत्तीस इंच के करीब वहाँ पे आप लैपिंग ज़रूर आपको प्रोवाइड कर देनी चाहिए। बहुत जगह जी यहाँ मैं दिखा रहा हूँ, इस केस में आप देख रहे हैं तीन से चार इंच का या छः इंच का लैपिंग दे दिया जाता है। दोस्तों ये बहुत गलत तरीका है, आप इस गलतियों से बचें। और दोस्तों मैं ये कहूँगा कि अगर यहाँ पे चार सरिया या छः सरिया जो भी beam में यूज किया जा रहा है, आप कोशिश करें कि छः सरिया का जो लैपिंग है वो एक जगह नहीं हो, अल्टरनेट आपको लैपिंग देना है। आप कोशिश करें कि दो सरिया का यहाँ पे हो तो दो सरिया तीन फीट के बाद हो या फिर अगले सेक्शन में आपको देनी है, एक जगह आपको लैपिंग नहीं देना है।